Good afternoon friends, welcome to E education channel. First of all दोस्तों, हैप्पी रिपब्लिक डे आप सभी लोगों को। आज 26 जनवरी है, राइट। आ, जो हम आज नोटिफिकेशन डिस्कस करने जा रहे हैं वो है Senior Research Fellow के लिए। IIT Bombay में ये रिक्रूटमेंट निकली हुई है, कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं है, सैलरी thirty five thousand rupees plus H R A है, राइट। इंटरव्यू होगा सिर्फ, कोई भी रिटर्न एग्जामिनेशन नहीं है, राइट। एमएससी मांगा है इसमें, और भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है इसमें एजुकेशन से रिलेटेड, वो हम डिस्कस करेंगे। आ, उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा स्टार्ट करने से पहले वीडियो को, अगर आप E education चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजिए ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। और दोस्तों वीडियो के लास्ट में तीन और नोटिफिकेशन होगा जो कि B take, M take, right, जो टेक्निकल एजुकेशन से रिलेटेड होगा। वीडियो के लास्ट में तीन नोटिफिकेशन, उसको ज़रूर देखिएगा और आपको जो है एक से ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशन में एप्लीकेशन अप्लाई करने के लिए आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगा। तो चलिए देखते हैं दोस्तों इस नोटिफिकेशन में। ये देखिए IIT Indian Institute of Technology Bombay, power, Powai Mumbai में है ये, राइट। जॉब टाइटल जो है Senior Research Fellow के लिए है। रेफरेंस आईडी दिया गया है यहाँ पे, एंड एप्लीकेशन एंड डेट है 12 फरवरी, राइट। और जो प्रोजेक्ट स्टाफ कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है ये, नंबर ऑफ पोजीशन 1 है, राइट। और इसमें जो है आपको इसमें दिया गया है ये प्रोजेक्ट नेम है जो आपको, जिस पे आपको वर्क करना है। इसमें एसेंशियल क्वालिफिकेशन दोस्तों जो है आप देख सकते हैं यहाँ पे क्लियरली मेंशन्ड है, राइट। ये देखिए क्लियरली मेंशन्ड है यहाँ पे एमएससी केमिस्ट्री है ना, आपका जो एमएससी होना चाहिए केमिस्ट्री से, with 2 year of research experience in organic synthesis with any one of the following, है ना। इसमें जो है ऑर्गेनिक सिंथेसिस में जो है आपका रिसर्च होना चाहिए 2 ईयर का, जिसमें scholar who has selected through the national eligibility test, अगर आपने नेट क्वालिफाई किया है यूजीसी नेट इंक्लूडिंग the, इसमें देखिए assistant professorship and GATE qualify किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एनी वन पूछा है तो चाहे ये हो चाहे यहाँ पे जो है ये देख सकते हैं बहुत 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 सारे जो है सेंट्रल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट का जो एजेंसी है जो टेस्ट कराती है उस में से कोई हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जो है देखिए ये जॉब प्रोफाइल दिया है गया है जिसमें कि planning, execution of synthesis and characterize of organi organic compounds, preparations and the presentations of reports and other research related work assigned from time to time, ये सब वर्क आपको मिलेगा। सैलरी स्ट्रक्चर ये रहा, राइट। अब जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको अप्लाई करने के लिए जो है यहाँ पे रिक्रूट at I R C C dot I I T B dot A C dot in. इस पर आप कोई भी क्वेरी जो है वो अटेंड पूछ सकते हो, सब कुछ कर सकते हो। कोई भी डाउट है तो या मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको रिस्पॉन्स करूंगा। वन ईयर का एक कॉन्ट्रैक्ट पीरियड है and it will be ex extendable because अगर प्रोजेक्ट लंबा चलेगा तो डेफिनेटली इसमें जो है आपको टाइम और एक्सटेंड कर दिया जाएगा। सो दोस्तों, all the best for your interview. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, E education चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। स्क्रीन पे जो अभी वीडियो दिख रहा है इसको भी आप देखें और इसमें भी अप्लाई करें। So all the best, thank you for watching this video दोस्तों।